नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं Clicktoday के आज की इस वीडियो रिपोर्ट में। और मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना स्नातक प्रोत्साहन योजना की राशि को लेकर के बहुत सारी छात्राएं कल आ, सवाल पूछ रही थी कि ये बता दीजिए कि 21 तारीख के बाद से अगर अंडर प्रोसेस पेमेंट जाता है तो कितने दिन के भीतर जो है पैसे हमारे खाते में आ जाएंगे। और बहुत सारी छात्राओं ने अभी तक के फाइनलाइज नहीं करा है, बहुत सारी छात्राएं लिंक मांग रही हैं कि कैसे हम जो है फाइनलाइज करें। तो देखिए, आपको कुछ चीज़ें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। साथ ही साथ चैनल को अगर आपने अभी तक के सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। एक एक अपडेट हम आपको देंगे। अगर आप इग्नू की छात्रा हैं तो आपके लिए भी अपडेट जो कि जारी कर दिया गया है और वेबसाइट को दोबारा से अपडेट किया गया है, वेबसाइट का इंटरफेस बदल दिया गया है। आपको मैं दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में और आपको कैसे कैसे सारा जो है प्रोसेस चेक करना है। आपको आज दोबारा से जो एक बार अपना Payment List में जो है चेक कर लेना है कि क्या दिखा रहा है, क्योंकि इक्कीस तारीख से जो है अंडर प्रोसेस जाएगा और पेमेंट डन जैसे दिखाएगा आपके खाते में पैसा जाने के लिए रेडी हो जाएगा और आपके खाते में आ भी जाएगा, या तो एक दिन या दो दिन के भीतर भीतर आपके खाते में आ जाएगा। अगर पेमेंट डन लिखता है तो मान के चलिए कि आपका पैसा आने ही वाला है आपके खाते के अंदर, ठीक है। तो वो जैसे ही पेमेंट डन होता है मान के चलिए कि आपके खाते में पैसे आ जाएंगे। आपको Status Check कर लेना होगा, अपना पासबुक अप टू डेट करवा लेना होगा। तो देखिए, जो भी लोग पूछ रहे हैं कि लिंक हमको डायरेक्टली बताइए, आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से समझ नहीं आ रहा है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं एक वेबसाइट का लिंक पिन कर रहा हूँ। ये अपना Clicktoday का ही वेबसाइट है। यहाँ पे मैंने जो है एक एक लिंक जो है लगा दिए हैं और इसको आप अच्छे तरीके से पढ़ के इस पर क्लिक करके अपना जो Status Check कर सकती हैं। सबसे पहले तो जो आपको कमेंट में जैसे ही आप जाइएगा तो वहाँ पे भी मैं ये लिंक पिन कर दे रहा हूँ, वहाँ से भी आप लोग रीडायरेक्ट हो जाइएगा वेबसाइट के ऊपर। जैसे इस वेबसाइट के ऊपर आइएगा तो आ, कुछ इस तरीके का वेबसाइट खुलेगा, नीचे स्क्रॉल करके आइएगा। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ऊपर में जो है ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है। यहाँ पे देखिए कि वेबसाइट को बदल दिया गया है, वेबसाइट का अब इंटरफेस अब चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे स्टूडेंट हुआ है receive user ID password finalise करने के लिए बताया जा रहा है। कुछ अच्छे तरीके से जो है यूज़र इंटरफेस को अपडेट करा गया है। और यहाँ पे एक ना अपडेट जारी किया गया है। ये अपडेट क्या है, यहाँ पे अंडरलाइन करा गया है। स्नातक उत्तीर्ण मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना में विश्वविद्यालय से परीक्षा फल अपलोड करने के बाद इसे जो है छात्रों छात्राओं में जो है शेष विवरण भरने हेतु ओपन किया गया है। अभी फिल जो बचा हुआ विवरण है उसी को भरने के हेतु किया गया है। यह निर्देश दिया गया है कि एक बार विश्वविद्यालय द्वारा परीक्षा फल अपलोड करने के बाद जो उसे कोई भी सुधार बिना विभाग आ, आ, उसके बाद जो मुख्य सचिव प्रधान सचिव के अनुमति के बिना नहीं किया जाएगा, यानी कि अभी कोई एडिट नहीं हो सकता है। इसमें भी जो है योजना का सत प्रचार प्रसार जो है किया जा रहा है, जो यानी कि पेपर में आप एड्स देख रही होंगी, वो एड्स वगैरह जो है बता किए जा रहे हैं, बताया जा रहा है कि आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जिन छात्राओं ने नहीं किया अप्लाई वो लोग एक बार अप्लाई कर लीजिएगा। अब यहाँ से आप ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर पहुँच जाइएगा हमारे वेबसाइट के थ्रू। अब देखिए, अगर आपको इतना नहीं तामझाम चाहिए तो आप डायरेक्टली जो है हमारे वेबसाइट पे जब रहिएगा तो इसके नीचे जो बहुत सारे हमने लिंक लगाए हैं, आपको सबसे पहले देखना है, अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करा है तो यहाँ पे आपको देखना है checking list, name checking list, यानी कि आपका लिस्ट में नाम है कि नहीं। लिस्ट में नाम होने के बाद ही जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो डैश दे के आगे स्नातक 2021 दिख रहा है, इस पर जैसे क्लिक करिएगा, यहाँ पे आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू, कॉलेज नेम के थ्रू, यूनिवर्सिटी के थ्रू जो है आप चेक कर सकती हैं कि लिस्ट में आपका नाम है कि नहीं। आप डायरेक्टली रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे डालिएगा, आपका जो है नाम अगर होगा लिस्ट में तो फ्लैश कर जाएगा। इग्नू की छात्राएं एक बार चेक कर लें। रजिस्ट्रेशन करने का ये दूसरा लिंक है, इस पर आपको जाकर के रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ पे सारा टिक करने के बाद जो आप कंटिन्यू करिएगा तो आगे जा कर के आप अपना, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करते हुए जो है रजिस्ट्रेशन करना होगा अगर आपने नहीं करा है तो। यहाँ पे ये चीज़ देखिए, यही सारी चीज़ें इसके बारे में मैंने पहले ही बता रखा है। वापस से अगर आपने अभी तक ये Payment List check नहीं करा है तो एक बार आज ही जा कर के Payment List check करिए। इस पर क्लिक जैसे करिएगा तो इसके बाद पूछेगा कि आपका यूनिवर्सिटी का नाम क्या है, यूनिवर्सिटी का नाम डालिएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर और लिस्ट वन और टू, अभी तक दो ही लिस्ट जारी किया गया है। अभी जितनी भी छात्राएं फाइनलाइज करेंगी उनका लिस्ट टू में जाएगा नाम, ठीक है। तो आपको डायरेक्टली लिस्ट टू में ही चेक करना है। और जो 2019 से 22 सेशन की छात्राएं एल एन एम यू की, वो पूछ रही हैं कि हमारा कब नाम आएगा, तो आपका जून जुलाई के बाद कुछ अपडेट आ सकता है। जब आएगा तो आपको बता दिया जाएगा, क्योंकि आपका रिजल्ट जो है 30 दिसंबर 2022 को जारी हुआ है और जो आखिरी तिथि बताई गई थी वो बताई गई थी 30/10/2022 तक जिनका भी रिजल्ट आया था उन्हीं लोगों का इसमें ऐड करा गया नाम। और लिस्ट ऑफ अनफाइनलाइज स्टूडेंट्स, यानी कि जिन्होंने अभी तक फाइनलाइज नहीं करा है उसका भी लिंक मैं यहाँ पे दे रखा हूँ। इस पर जैसे क्लिक करिएगा यहाँ पे नाम आना शुरू हो जाएगा। जिन जिन छात्राओं ने अभी तक के लिस्ट में नाम आने के बाद रजिस्ट्रेशन तो कराया लेकिन फाइनलाइज नहीं कराया लॉगिन करके। अब बहुत सारी छात्राएं पूछे स्टेटस, तो स्टेटस चेक करने के लिए भी यहाँ पे एक लिंक है, यहाँ पे जैसे क्लिक करिएगा यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर डालिएगा, स्टेटस दिख जाएगा। यूज़र id password अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ पे गेट id password पे जैसे ही इस पर क्लिक करिएगा, यूज़र आईडी के लिए जो आपको यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यानी कि रजिस्ट्रेशन के टाइम जो मोबाइल नंबर दी थी वो डालते हुए गेट यूज़र आईडी करिएगा, आपके मोबाइल पे यूज़र id password चला जाएगा। अब ये फाइनलाइज की एक वीडियो मैं आपको दे रखा हूँ, ये फाइनलाइज कैसे करना है जिन्होंने अभी तक के फाइनलाइज नहीं करा id password आने के बाद, तो आप इस वाले लिंक पे जैसे ही आ, क्लिक करिएगा तो आपको जो है डायरेक्टली यूट्यूब की तरफ जो है ये रीडायरेक्ट करेगा, है ना। यहाँ पे जैसे करिएगा तो ये आपको एक वीडियो खोल करके सामने आ जाएगा।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में।
तो ये हमारा ये वीडियो है, इसमें आपको मैंने बताया है कि कैसे जो है आपको फाइनलाइज करना है और फाइनलाइज करने के बाद जो है क्या करना है।
और कन्या उत्थान योजना की राशि के लिए जितने भी नहीं करा है और पेमेंट शो करता हुआ दिखाई देगा।
ये देखिए फाइनलाइज की जो ये वीडियो है, ये वीडियो आप लोग जो है ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा।
बस इसके बाद जो आपको अपना।
तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद। और आपका जो पेमेंट प्रोसेस है वो 21 तारीख के बाद शुरू हो जाएगा और आना भी शुरू हो जाएगा, अंडर प्रोसेस जल्दी चला जाएगा। इनफैक्ट अंडर प्रोसेस जाने के बाद पेमेंट डन होने में टाइम नहीं लगता है। तो आपके मन में अगर और भी कोई सवाल है, सुझाव हो तो नीचे कमेंट कर लीजिए, हम रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे और आप लोग एक दूसरे को जो है हेल्प करें कमेंट के थ्रू। तब तक के लिए मैं चलता हूँ, धन्यवाद।